रामगड की पहाडी सर्गुजा में मौजूद यहां पहाडी अनेको रहस्यों से भरी हुई है इस पहाडी पर महाकवी कालिदास ने अपनी प्रसिद्ध महाकाव्य मेगदूतम की रेचना की थी जिसमें इस जगह को स्वर्गजा अर्थाद स्वर्गजाने का मार्ग कहा था इसी का अपभरंस ही बाद में सर्गुजा कहलाया योनिक क्विश्ट प्रेजेंटिंग रामगड की पहाडी 36 गड़ रामगड की पहाडी में बहुंस सारी गुफा हैं जिनमें से सीता बेंगरा लच्वन बेंगरा वा जोगी मारा की गुफाएं विस्व प्रसिद्ध है कहते हैं इस गुफा में भगवार राम वनमास के दौरान यहां आये थे इस गुफा की खोज 1848 इसा में डॉक्टर करनल आउसले ने किया था रामगर की पहाड़ी में सबसे पहले हाथी पोर नमग जगा पर हाथी खोह सुरंग है इसी गुफा में एक छोटा सा सीता कुंड भी मुझूद है कहते हैं मातसीता इसी कुंड में इसनान किया करते थी गुप्तकाल में कालिदास जब चंद्रगुप्त दृती के दरबार से निकल कर वकाटा कुवंस के राचा रुद्रसेन से मिलने चा रहे थे तो उन्हों ने रास्ते में इसी रामगर की पहाड़ी में विस्राम किया था यहां की प्राकरतिक शुंदर्ता ने कालिदास को बेहद प्रभावित किया इसी पहाड़ी में कालिदास ने अपनी प्रसिद्ध महाकाव्य में इकदूतम की रचन की थी इस महाकाववे में कालिदास ने कहा कि अगर कहीं स्वर्ग है तो वहाँ जाने का मार्ग यहीं से है इसे संस्कृत में स्वर्गजा कहा गया अर्थात स्वर्गजाने का मार्ग बाद में स्वर्गजा स्वर्गजा कहते कहते इस जगह का नाम सरगूचा हो गया रामगड की पहाडी में मौजूद सीता बेंगरा की गुफा में विस्व की प्राचीनतम नाट्र साल है जो की मौरेकाल के समय की है अर्थात आज से लगभग 2300 साल पूराणी यहां आज भी प्रमुक कलाकार देवदासी सुतना का वरूप दक्ष देवहीन की मुर्ती वा आकृती मौजूद है यहां गुफा 44 फिट लंबा वा 15 फिट चौणरा है इस गुफा में लगभग 30 लोगों के बैटने की जगह मौजूद है पास में मौजूद जोगी मारा की गुफा में आने को सेलचीतर वदेवदासी सुतना का वरूप दक्ष देवहीन की प्रेम गाथर लिखी होई है जोगी मारा की गुफा को एक है अग्रवाल ने वरुन मंदिर के नाम से संबोधीत किया है इस गुफा को चत्तीजगर का अजन्त भी कहा जाता है इस गुफा में जाने पर ऐसा लगता है मनों आज भी देवदासी सुतना का वरूप दक्ष देवहीन किसी कोने में नित्य कर रहे हो प्राचीन संस्कृती और अनेको रहस्यों को समेटे यहां पहाड़ी ना केवाल चत्तीजगर की बलकि पूरे भारत की सान बढ़ाती है इस तरह की और अमेजिंग वीडियोज देखने को दियो सब्सक्राइब जरूर करे योने कुष्ट